हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनटीपीसी का जो एडमिट कार्ड है वो कितना, कितनी तारीख को आ सकता है और आपको लास्ट दिन जो ये बचे हुए हैं इनके अंदर क्या करना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो जैसा कि एक तो कैंडिडेट जो सभी परेशान हैं, मैं भी परेशान हूं कि सिटी इंटीमेशन जो है वो बहुत दूर डाल दिया है। मेरा जो है अहमदाबाद सेंटर पड़ा है और मेरा जो जोन था वो चंडीगढ़ जोन है। तो ऐसे ही सभी के जो एडमिट कार्ड की सिटी इंटीमेशन है वो बहुत दूर डाल दी है इन्होंने सेंटर के लिए। एक हज़ार किलोमीटर से किसी का भी पास नहीं है, सभी कैंडिडेट का एक हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा ही है। लेकिन कुछ दिन पहले सिटी इंटीमेशन आने से पहले एक न्यूज़, न्यूज़पेपर में वायरल हुई थी, उसके अंदर उन्होंने बताया था कि जो सिटी इंटीमेशन है आपका पाँच सौ किलोमीटर के अंदर दिया जाएगा, तो वो एक फेक नोटिस था, उसका कोई भी प्रभाव नहीं प-, पड़ा है, क्योंकि ऐसा हुआ ही नहीं है कि पाँच सौ मीटर के अंदर आपको सेंटर मिला हो। सबको जो है सेंटर दूर दूर मिले हैं। एडमिट कार्ड की अगर मैं बात करता हूं तो एडमिट कार्ड आपका आज आ जाएगा, शाम तक आज आपका एडमिट कार्ड जो है जारी कर दिया जाएगा। अब मैं बात करता हूं लास्ट दिन आपके पास या मेरे पास बचे हैं, इसमें हमें क्या करना चाहिए। तो लास्ट में हमने जो भी चीज़ पढ़ी हुई है हम उसी को रिवाइज़ करें, कुछ भी नया ना पढ़ें, क्योंकि अब कुछ भी नहीं हो सकता। और जाहिर सी बात है कि आपके दो दिन जो हैं, दो से तीन दिन जो हैं ट्रेन के अंदर ही बेकार होने हैं, उसमें हम कुछ नहीं पढ़ सकते, कुछ याद नहीं कर सकते। ट्रेन के अंदर हमें दो से तीन दिन निकालने हैं, क्योंकि सेंटर इतना दूर है कि बीस घंटे चौबीस घंटे आदमी को लगेंगे और उसके बाद आदमी थोड़ा रिलैक्स भी होगा। तो तीन दिन आप मान के, दो से तीन दिन आपके जो हैं बेकार कर ही दिए हैं आरआरबी वालों ने। तो आपको बहुत ही समझदारी से एग्ज़ाम करना है, क्योंकि इतनी दूर एग्ज़ाम है तो अपने शरीर को भी आपको ठीक रखना है, क्योंकि जब तक आपका जो बॉडी है वो रिलैक्स नहीं रहेगी, वो नॉर्मल नहीं रहेगी, तो आपका दिमाग जो है काम नहीं करेगा। अगर आपका शरीर थका हुआ होगा तो आपके आपका दिमाग जो है वो काम नहीं करेगा, आप सवालों को सोल्व नहीं कर पाएंगे। तो आप एग्ज़ाम से एक दिन पहले ही जहाँ पर आपका एग्ज़ाम है, सिटी इंटीमेशन आई है, वहाँ पर पहुँच जाइए। आप एग्ज़ाम स्पेशल ट्रेन का जो है वेट मत कीजिए, क्योंकि वो कब चलेगी कब नहीं चलेगी। आप पैसे से अपना टिकट करिए खुद से और निकल जाइए, क्योंकि ये आपके लिए जीवन में, हमारे जो जीवन में है, ये लास्ट रेस हो सकती है अगर हम इसके अंदर नौकरी ले जाते हैं तो। बहुत से कैंडिडेट दूर की वजह से हो सकता है कि स्किप भी करें एग्ज़ाम, तो उनके पास कोई अदर ऑप्शन होगा इसलिए वो स्किप कर रहे हैं। लेकिन जितने भी कैंडिडेट जा रहे हैं वो एक दिन पहले जाइए। एक दिन पहले का मतलब अगर आपका 12 तारीख से एग्ज़ाम है तो आप 11 तारीख को वहाँ पर पहुँच जाइए। 11 से 12 के बीच में आप रिलैक्स कीजिए, थोड़ा रिवाइज कीजिए और उसके बाद आप 12 को पेपर देने चले जाइए, तो आपका पेपर अच्छा होगा। इस वीडियो में बस इतना ही है। एडमिट कार्ड जो है आपका आज रात या आज शाम तक आ जाएगा, तो आप उसके लिए फ़िक्र ना कीजिए। चैनल पर अगर आपने न्यू विजिट किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। Thank you.